पढ़ रहे हैं, मेल भी डाल रहे हैं।
अच्छा ठीक है, जितना जितना पढ़ लेते हैं पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, बाकी रिकॉर्डिंग देखेंगे।
हाँ रिकॉर्डिंग देखिए। और मैं एक एक तो क्लास हमारा सैटरडे को भी रहने वाला है, तो फिर उसमें तो सारी क्वेरीज और ये वो करेंगे हम लोग। ओके, तो आइए, आप सभी का आगमन है वास्तु की क्लास में। शुरू करें यहाँ से क्लास।
जी।
ठीक है, तो देखिए हम लोग वास्तु में क्या क्या कवर करने वाले हैं। ओके, वास्तु में हम लोग सबसे पहले कवर करेंगे कि वास्तु और किस्मत का संबंध कैसे होता है, वास्तु और फॉर्चून।
हम्म।
वास्तु कितने प्रकार के होते हैं,
हम्म।
ठीक है, ये भी मैं बताऊंगा। और फिर हम जाएंगे जो प्रकार है उनके इंटरनल्स क्या है। जैसे कि सबसे पहले हम देखने की कोशिश करेंगे विश्वकर्मा वास्तु जो है, जो मुख्य वास्तु कहा जाता है, जो सोलह दिशाओं का है, सिक्सटीन डायरेक्शनल वास्तु कहते हैं उसे।
हम्म। हम्म।
ठीक है, तो आठ दिशाओं का भी वास्तु होता है, सोलह दिशाओं का भी होता है। आठ दिशाओं का मुख्य तौर पे कुंडली में ना, नाड़ी में, यानी कुंडली के माध्यम से किसी भी व्यक्ति के किसी भी व्यक्ति के कुंडली में नाड़ी ज्योतिष के माध्यम से या पिरामिड के माध्यम से एट डायरेक्शनल वास्तु ही देखते हैं, आठ दिशाओं का वास्तु ही देखते हैं। आप म्यूट कर लीजिए, कुछ नॉइस आ रहा है। ठीक है, प्रश्न होगा तो पूछ लीजिएगा। तो उसमें आठ दिशाएं होती है और विश्वकर्मा जो वास्तु है उसने उसको और डिवीजन कर दिया है, जिसे सिक्सटीन डायरेक्शनल वास्तु या सोलह दिशाओं का वास्तु कहा जाता है। तो अब सोलह दिशाओं की वास्तु ये मुख्य तौर पे नॉर्थ में भी, उत्तर में भी और दक्षिण में भी बहुत प्रचलित है। ठीक है, आठ दिशाओं की जो वास्तु है वो व्यक्ति स्पेसिफिक हो जाती है, लेकिन पिरामिड में पूरे घर को भी वो अप्लाई करते हैं। अब पिरामिड तो हम लोगों को पता है, नाड़ी भी हम लोगों ने, आप लोगों ने तो नाड़ी भी पढ़ ली है। तो नाड़ी जब आठ दिशाओं की बात करता है तो उनके अपने खुद के ग्रह के कारकत्व रखे हुए हैं, उनकी अपनी दिशाएं बताई हुई है, और वो फिर बताते हैं कि कौन से ग्रह का, कौन से ग्रह के ऊपर सबसे ज्यादा अशुभ प्रभाव पड़ रहे हैं या जो ग्रह अशुभ हो रहा है उस दिशा में प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाएगी। ठीक है, उसका संबंध उन्होंने ग्रह से जोड़ लिया। तो हम जब शुरुआत करेंगे, हम लोग विश्वकर्मा सो, जो सोलह दिशाओं की वास्तु है उससे शुरुआत करेंगे। ठीक है, अब जब भी हम वास्तु की, आयुर्वेद की या ज्योतिष की बात करते हैं तो सबसे पहले जो चीज हमारे सामने आती है वो है कि एलिमेंट्स क्या है, तत्व। एलिमेंट माने तत्व क्या है, उन उनके अपने आपस में क्या संबंध है और उनकी अपनी एक साइकिल होती है, जिस दिशा में वो काम करते हैं वो वो साइकिल क्या होती है, ये हम समझने की कोशिश करेंगे। तत्व कौन से होते हैं, देखिए ये स्लाइड में हमेशा आपको तत्व ऊपर ही देख के मिल जाएंगे। अर्थ मिलेगा, भूतत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व, वायु तत्व और आकाश तत्व। ठीक है, ये आपको हमेशा इस स्लाइड पे मिलता रहेगा। अब इनकी साइकिल भी हम देखेंगे और हम ये भी देखेंगे कि कौन किसका मित्र है, कौन किसका शत्रु है। जो मित्र और शत्रु होता है वो मित्र और शत्रु आ, उसी से आयुर्वेद बना हुआ है। ये भी मैं आपको समझाऊँगा। वास्तु की डायरेक्शन एट डायरेक्शन, सिक्सटीन डायरेक्शन और एक बत्तीस डायरेक्शन भी होती है। बत्तीस डायरेक्शन ये विश्वकर्मा की ही वास्तु है, लेकिन वो बत्तीस डायरेक्शन सिर्फ घर के एंट्री गेट के लिए मानी जाती है। ठीक है, अब यहाँ पे प्रश्न उद्भव उपस्थित होगा कि भाई प्लॉट का एंट्री या घर का एंट्री। उदाहरण के तौर पे बता देता हूं, दक्षिण मुखी, दक्षिण की तरफ देखने वाला या दक्षिण मुखी आपका प्लॉट है, तो दक्षिण मुखी तो व्यक्ति यूजुअली कभी अपना घर बनाएगा नहीं, तो वो लोग क्या करते हैं, वो ईस्ट या वेस्ट की तरफ मोड़ देते हैं एंट्रेंस का मुंह मोड़ देते हैं ना, आपने देखा होगा।
जी।
हाँ, तो उसकी वास्तु अलग हो जाती है, घर की वास्तु अलग हो गई और प्लॉट की वास्तु अलग हो गई। जैसे उदाहरण के तौर पे मेरा अपना जो अपार्टमेंट में मैं रहता हूँ, इस अपार्टमेंट में पश्चिम मुखी हमारा प्लॉट है, लेकिन मेरा जो फ्लैट आता है वो फ्लैट है उत्तर मुखी। ठीक है, कुंडली में सूर्य, किसी की भी कुंडली में सूर्य जिस राशि में बैठा होगा उसको आप सर्वतोभद्र चक्र में लगाइए। ध्यान से सुनिएगा, कुंडली में सूर्य जिस राशि में बैठा होगा उसको सर्वतोभद्र चक्र में लगाइए, उसमें उसकी दिशा देखिए कि सर्वतोभद्र चक्र में लगाने के बाद उसकी दिशा कौन सी आ रही है, उसी दिशा के मुख वाले घर में वो व्यक्ति जीवन में रहता है।
परफेक्ट होता है ये।
सौ प्रतिशत।
तो सर्वतोभद्र चक्र एक बार इस पे आप दिखा दीजिएगा।
मैं दिखाऊँगा आपको, दिखाएंगे, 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 वो भी दिखा दूंगा, <laughs> निश्चिंत रहिए। ठीक है, लेकिन मैं अभी आपको सूत्र दे रहा हूं कि व्यक्ति का एंट्रेंस क्या रहेगा घर का।
हम्म।
वो नोइंगली अननोइंगली वही घर में जाएगा जिस घर में उसका सूर्य सर्वतोभद्र चक्र से एंट्रेंस दे रहा है। ये सर्वतोभद्र चक्र का कोर्स का पार्ट है। मैं सर्वतोभद्र चक्र लेता नहीं हूं क्योंकि उसकी मेरी पढ़ाई अभी पूरी नहीं हुई है, मैं अभी भी पढ़ रहा हूं उसको। क्योंकि सर्वतोभद्र चक्र से आप दिशाएं का ज्ञान ले सकते हैं, आप ये ज्ञान ले सकते हैं कि घटना कहाँ हो रही है, किस सिटी में, किस एरिया में क्या स्थिति होगी, वातावरण क्या होगा वहां का, फाइनेंशियल्स देख सकते हैं कि जो कमोडिटी मार्केट है वो ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, ये सारा चीज सर्वतोभद्र चक्र से निकल के आता है।
अच्छा, सर्वतोभद्र से ही आप बता रहे थे कि लाइफ पार्टनर का नाम का। अच्छा,
बिल्कुल बिल्कुल, वो बिल्कुल वहीं से निकल के आता है क्योंकि सर्वतोभद्र चक्र में वो दिया हुआ है राशियों नक्षत्रों के लिए।
अच्छा, पढ़ रहे हैं उसको आप?
मैं पढ़ रहा हूँ, अभी भी पढ़ रहा हूँ, अभी टाइम ही नहीं मिला ना साहब, वो तो नाड़ी कर ला कर लिया ना पहले मैंने, तो वो वो सेकंड स्टेप में चली गई। तो वो अभी सर्वतोभद्र भी मैं आप लोगों को बता दूँगा,
जी, जी।
ठीक है, निश्चिंत रहिए। उसके बाद में जब हम लोगों को ये पता चल गया है कि विश्वकर्मा वास्तु में सोलह दिशाएँ होती हैं और बत्तीस डायरेक्शंस में उसके एंट्रेंस होते हैं, तो स्वाभाविक है सोलह दिशाएँ अगर हैं तो सोलह दिशाओं के कई कुछ कारकत्व होंगे। कहीं पे पैसा आता होगा, कहीं पे बीमारी आती होगी, कहीं पे कहीं पे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आती होगी मियाँ बीवी के, कहीं पे आपको बैंक फाइनेंशियल्स में प्रॉब्लम आता होगा, बैंकिंग सपोर्ट नहीं मिलता होगा, कहीं पे हेल्थ खराब होती होगी। हर दिशा की, जैसे ज्योतिष में ग्रहों के कारकत्व होते हैं, वैसे हर दिशा का अपना कारकत्व होगा, स्वाभाविक है। अब वो कारकत्व बिगड़ जाए, वो बिगड़ने के कारण क्या होते हैं, और जब वो बिगड़ जाए तो उसको ठीक कैसे किया जाए, यानी उसका इम्बैलेंस कैसे ढूंढा जाए और उसका बैलेंस कैसा किया जाए। अब वो आप कैसा करेंगे, तो जो दिशाएँ हैं जो बिगड़ चुकी हैं उन दिशाओं के आप सॉल्यूशन कर सकते हैं, या वहाँ का जो एलिमेंट है, जो तत्व है, उस तत्व को ठीक करके। क्योंकि बिगड़ेगा क्या, बिगड़ेगा तो वहाँ पे बैठा हुआ तत्व बिगड़ जाएगा ना, उसका बैलेंस बिगड़ जाएगा। उदाहरण के तौर पे देखिए, आपने बहुत मिर्ची खा ली, बहुत तीखा कुछ खा लिया, तो आपके शरीर में वात पित्त कफ में से क्या बिगड़ गया? पित्त बिगड़ गया। पित्त का स्थान क्या है?
जी।
पित्त का स्थान है पेट। पेट में जलन हो गई, उससे गैसेस हो गए और फिर परेशानी या वोमिटिंग हो गया या जो भी हो गया या सिर दर्द शुरू हो गया, वो तो सिम्टम हो गया। तो आपका तत्व, आपका तत्व जो है वो अग्नि तत्व खराब हो चुका है या इम्बैलेंस हो चुका है, तो उस तत्व को ठीक करना पड़ेगा। उसके सिम्टम आपको कहाँ मिलेंगे, किस दिशा में मिले? अगर हम शरीर के ऊपर पूरे के पूरे सोलह दिशाएँ लगाते हैं तो समझ लीजिए तत्व हमारा पेट में था, अग्नि तत्व, ठीक है, लेकिन सिम्टम कहाँ पे आए? वोमिटिंग हुआ मुँह से, यानी ये कोई दिशा होगी, या सर दर्द हुआ तो ये कोई दिशा होगी। सिम्टम आपको कहीं और मिल जाएगा, तत्व नीचे का खराब हो जाएगा। ये बात समझ में आई है ना? उसके बाद ये जो इम्बैलेंस होता है वो कट्स और एक्सटेंशन से होता है, तो वो कट्स और एक्सटेंशन कैसे कंसिडर करने हैं, क्या करने हैं, वो भी हम देखेंगे। हम प्रैक्टिकल एग्जांपल्स भी देखेंगे कि घरों के ऊपर इसका कैसा प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके जो भी, यानी मेरे पास तो कई सारे हैं, बीस पच्चीस घर के फ्लोर चार्ट हैं, नक्शे हैं, तो अगर आपके भी पहचान में किसी के होंगे तो उनके ला लीजिए, उनको जमा करना शुरू कीजिए, क्योंकि हम लोग उसके ऊपर प्रैक्टिस करनी शुरू करेंगे।
ठीक। जी।
ठीक है, तो यहाँ तक ठीक है सबको?
जी।
ओके, अभी आते हैं कि हमारे एलिमेंट्स क्या है। पहले एलिमेंट से शुरू करेंगे। एलिमेंट क्या होता है, ठीक है, ये क्या कहता है, इसको समझने की कोशिश करें। अग्नि से पृथ्वी, ठीक है, इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं। ठीक है, इसको ऐसे ही समझेंगे। अग्नि तत्व से पृथ्वी की तरफ, ठीक है, पृथ्वी से मेटल की तरफ, मेटल से वाटर, वाटर से वुड, यानी अग्नि से भूतत्व या उसके पीछे वायु तत्व, उसके पीछे जल तत्व और उसके पीछे आकाश तत्व। अग्नि से भूतत्व की तरफ जा रहा है, लेकिन वुड बोले तो वायु तत्व, यहां पर देखिए ये वायु तत्व है, ये अग्नि तत्व है, इनके सिंबल्स है, ये पृथ्वी है, ये आकाश है और ये जल है। ठीक है, इनको समझ के थोड़ा ध्यान रखिएगा कि अग्नि तत्व से पृथ्वी तत्व की तरफ ग्रीन एरो जा रहा है। देखें आप, अग्नि तत्व से पृथ्वी तत्व की तरफ ग्रीन एरो जा रहा है, तो यानी अग्नि तत्व पृथ्वी को मदद कर रहा है, वो उसको बढ़ा रहा है। पृथ्वी से आकाश की तरफ ग्रीन एरो जा रहा है, इसका मतलब ये भी इसको बढ़ाएगा। अब ये बढ़ाने का क्या मतलब होता है, इसको कैसे उपयोग में लाया जाता है, ये हम हमारे पूरे कोर्स में देखेंगे। आकाश तत्व जल तत्व को बढ़ाता है, जल तत्व वायु तत्व को बढ़ाता है, वायु तत्व अग्नि तत्व को बढ़ाएगा। ठीक है, अब उल्टा, अग्नि तत्व वायु तत्व को कम करेगा, वायु जल तत्व को कम करेगा, जल आकाश को कम करेगा और आकाश पृथ्वी को कम करेगा। तो उदाहरण के तौर पे देखिए, अभी हम लोग एसिडिटी का उदाहरण ले रहे थे, है ना।
जी।
अग्नि अगर आपकी बढ़ गई है तो आपको उसको कम कराने के लिए क्या करना पड़ेगा, पृथ्वी तत्व को अपने शरीर में बढ़ाना पड़ेगा। अग्नि अगर आपकी कम हो गई है तो उसको बढ़ाने के लिए आपको वायु तत्व को बढ़ाना पड़ेगा। और आयुर्वेदिक की जो दवाइयां होती है ये इन्हीं तत्वों पे काम करती है।
ठीक है,
हम्म हम्म।
तो उसका मैं आप लोगों को एक छोटा सा उदाहरण देता था। लव भूषण जी ज्वाइन हो गए?
नौ नौ बजे रुद्राभिषेक है, मैं दस मिनट ज्वाइन कर लेता हूँ।
हाँ हाँ कर लीजिए, कर लीजिए, लेकिन जहाँ तक हो सके ज्वाइन ही कीजिए तो मजा आएगा डिस्कशन में,
जी जी सर जी सर।
है ना। अगर आप लोग चाहें, अगर आपको साढ़े आठ बजे परेशानी है तो पाँच दस मिनट थोड़ा इधर उधर भी कर सकते हैं, या जल्दी करना है तो जल्दी भी कर सकते हैं, जैसे भी। पर रात का टाइम इसीलिए रखा हुआ है ताकि सब लोग ज्वाइन कर पाए।
नहीं, समय तो ठीक है, ये बी, बीच का समय ठीक होता है।
हाँ समय ठीक है ये, हाँ ये साढ़े ठीक है।
हाँ।
मैं अभी आपको बता रहा था, क्या बता रहा था, हाँ ठीक है, चलिए। ये आयुर्वेद देखिए, पित्त दोष है, कफ दोष है और वात दोष है। मैंने सिर्फ एसिडिटी बड़ी इतना बताया, लेकिन ये दोष काम कैसे करता है ये देखने की कोशिश करेंगे। ये अभी हमारे वैदिक के फ्री कोर्स का पार्ट है संतोष जी,
जी।
तो जब ये शुरू होगा तब मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूँगा, ये आप ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इसी में मैंने, इसी में मैंने, अ, जो हस्त मुद्राएँ हैं उससे सॉल्यूशन कैसे देना है ये भी ऐड कर दिया।
ठीक। हाँ हाँ। जी।
ये मैं अभी आप लोगों को सैंपल दिखा देता हूँ, ठीक है।
<laughs> अच्छा। जी।
तो जिसके ऊपर मैं बहुत दिनों से काम कर रहा था वो मैंने ले लिया है यहाँ पर। तो देखिए अगर वात है, ठीक है, देखिए वात, पित्त और कफ, पित्त दोष आ रहा है तो फायर और एयर एक साथ है, इन दोनों से मिलके वात, अ, पित्त बनता है। आकाश तत्व और पृथ्वी तत्व से मिलके कफ बनता है, ठीक है। और ये वाटर नहीं, ये इन्होंने गलत दिया हुआ, एक मिनट रुकिए, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ये यहाँ पर देखिए आप, पित्त दोष जो बनता है वो पानी और अग्नि से बनता है। कफ दोष जो बनता है वो अर्थ और वाटर को मिला के बनता है। और वात दोष जो बनता है वो इथर यानी आकाश तत्व और वायु तत्व को बन के मिलके बनता है, ठीक है। तो ये तो दोष हो गए इनके। अब इसमें ये कैसे जानेंगे कि फायर बढ़ा हुआ है या पानी बढ़ा हुआ है? यानी अगर पित्त दोष आना है तो कुछ तो ऊपर नीचे होना चाहिए ना जीवन में, तभी जाके होगा।
हम्म हम्म।
या आप वास्तु से पकड़ लेंगे।
आपके घर के वास्तु में अगर फायर ज्यादा हो रहा है तो फायर कहाँ कहाँ प्रॉब्लम क्रिएट करेगा? पित्त दोष में भी करेगा और कफ दोष में भी करेगा। तो सॉरी, पित्त दोष में करेगा फायर होने की वजह से। लेकिन अगर पानी कम ज्यादा हो रहा है तो पित्त दोष में भी करेगा और कफ दोष में भी करेगा। ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा।
हम्म हम्म हम्म।
एक ही चीज दोनों जगह प्रॉब्लम क्रिएट करती है, पित्त दोष और कफ दोष में पानी ये दोनों जगह काम करता है। अगर जल तत्व की मात्रा आपके घर में कम ज्यादा हो गई तो एक तो पित्त दोष देगा या कफ दोष देगा, देगा ही देगा। लेकिन है वो जल तत्व का कारण, उसका जो कारण है, जो कॉज है, वो जल तत्व है। जल तत्व अगर आपके घर में बिगड़ा हुआ है तो आपको एसिडिटी होगी, और कफ दोष है तो कफ से तो बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे पल्मोनरी डिसीजेस होते हैं। आ, बहुत बहुत बढ़िया रिसर्च है मेरा अभी इसके ऊपर। जितने लोगों को कोरोना हुआ रहेगा,
हम्म हम्म,
इनके सारे कफ दोष वाले व्यक्ति थे। इनके घर में, इनके घर में पृथ्वी तत्व और जल तत्व में कुछ ना कुछ परेशानी होगी, और इनके कुंडली में भी होगी। ठीक है, तो अर्थ बोले तो क्या हुआ? भूतत्व। भूतत्व बोले तो बुध के पास आ गया।
हम्म हम्म,
तो बुध यदि आपकी कुंडली में खराब है, बुध यदि आपके कुंडली में खराब है यानी अशुभ बन रहा है। अब अशुभ बनाने के तरीके तो आप लोगों को पता है।
हाँ।
अगर ये बन रहा है और उसकी दशा अंतरदशा चल रही है तो आपको पेंडेमिक जरूर हुआ रहेगा, आपको कोरोना जरूर हुआ रहेगा। जल तत्व यानी चंद्रमा और शुक्र, ये दोनों जल तत्व में आते हैं। यानी चंद्रमा जल है, शुक्र जल तत्व है। चंद्रमा अपने आप में जल है, जैसे सूर्य जो है ये अपने आप में अग्नि है, लेकिन मंगल अग्नि तत्व है, केतु अग्नि तत्व है, लेकिन अपने आप में मंगल जो है वो, अपने आप में सूर्य जो है वो अग्नि ही है। ठीक है, वो जलता रहता है। तो मजे की बात देखिए कि पृथ्वी तत्व के ऊपर जल का परिणाम है कफ दोष में। उस व्यक्ति को जिसके घर में पृथ्वी तत्व या जल तत्व ये दोनों भी इम्बैलेंस है, ये दोनों भी बिगड़े हुए हैं, आप समझ लीजिए उनको कोरोना डिसीज हुआ ही हुआ रहेगा।
सौ प्रतिशत। और इसका मैंने काफी जगह पर एनालिसिस किया और तब मुझे पता चला कि हाँ इनके घर में दोष है, क्योंकि वो जो वास्तु का दोष है, वास्तु कहता है तथास्तु, यानी जैसी वास्तु है वैसे ही रिजल्ट मैं आपको दूँगा। अब आपके कुंडली में भी अगर वैसे रिजल्ट आ गए और उस वक्त वो ग्रह एक्टिवेट हो चुका है, वो ग्रह काम कर रहा है, वो कार्य कर रहा है, तो वो आपको जरूर देगा। जैसा हम लोगों ने मेरी कुंडली डिस्कस किए थे संतोष जी,
हम्म हम्म।
बुध की अंतर्दशा चल रही है, तो बुध मेरा एक्टिवेटेड था, भूतत्व और जल तत्व की परेशानी है तो उसने परेशानी दे दी। ठीक है।
हम्म हम्म।
इसी प्रकार मैंने इनके, यानी ये तो इमेज जो ली है ये गूगल से ही ली हुई है कि इनका अपीयरेंस कैसा होगा, बॉडी फ्रेम कैसी होगी, नींद कैसी आती होगी, इमोशनल कैसी होगी, tendency, mental activity, bowel, skin, और ये व्यक्ति ओवरऑल कैसे होंगे, इसके बारे में हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। उसी प्रकार इसको देखिए कि वात पित्त कफ में मैंने ये भी देने की कोशिश करी है कि आ, क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, किस प्रकार का, यानी अगर वो बैलेंस है तो कैसा होगा और इम्बैलेंस है तो कैसा होगा। ठीक है, कि वात जिसका बड़ा होगा तो वो बैलेंस केस में कैसा काम करेगा और इम्बैलेंस में कैसा काम करेगा। पित्ता बड़ा होगा तो ये सिम्टम्स हम लोगों के बिहेवियरल पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हैं कि भाई इनका बिहेवियर कैसा है, है ना। तो ये तो प्रेजेंटेशन आप लोगों के पास आ जाएगी जब आप लोग वो वैदिक वाला अभी कोर्स, ये ये जिन दिनों में रहेगा, क्योंकि वैदिक तो आप वैसे भी कर चुके हो मुझसे, लेकिन ये जिन दिनों में मैं बताऊँगा उस दिन आप ज्वाइन कर लीजिएगा। वो शाम को जैसा वो जो फ्री क्लास मेरी चलती है तो वो तो सात से आठ चलती है, है ना,
हम्म। ठीक।
तो मैं आप लोगों को बता दूँगा। ठीक है। अब वही है कि इनको ठीक कैसे करें, तो ये तत्व मैंने इसके मुद्राएँ यहाँ पर ले ली है और वो मुद्राओं की डिटेल्स हमने आगे देखी हुई। ठीक है।
जी।
तो आप अगर आप अगर ये प्रेजेंटेशन देख के भी समझ जाए तो आपने क्लास स्किप कर दी तो भी चल जाएगा। ये प्रेजेंटेशन मैं आप लोगों को भिजवा दूँगा।
जी।
तो यहाँ से हमें ये पता चल रहा है कि भाई तत्व तो अपनी जगह पर है, तत्व बिगड़ भी सकते हैं किसी न किसी कारण से। इससे शरीर के त्रिदोषों पर इंपैक्ट होगा। सबसे महत्वपूर्ण है जल तत्व। अब जल तत्व क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि शरीर में जल कितना है?
हम्म, सत्तर।
पचहत्तर सत्तर से अस्सी प्रतिशत प्रतिशत तो जल ही है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
किसी भी शरीर, किसी भी व्यक्ति के शरीर में छह लीटर से ज्यादा खून नहीं निकलता और खून भी जल ही है, यानी द्रव पदार्थ है। तो सबसे ज्यादा जो है वो जल तत्व होने के कारण जल तत्व को सबसे ज्यादा महत्व दिया गया है। जल तत्व आपके वास्तु में सबसे ज्यादा बैलेंस होना चाहिए हमेशा, ये याद रखिएगा। ठीक, उसको देखने के तरीके क्या होते हैं, वो बैलेंस इम्बैलेंस कैसे ढूंढना है और उसको क्या उपाय होते हैं, ये तो हम लोगों का कोर्स का पार्ट रहेगा।
जी।
यहाँ पे देखिए ग्रीन वाला जो लाइन है वो है क्रिएटिव साइकिल, रेड वाला एग्जॉस्टिव और ब्लू वाला जो है वो डिस्ट्रक्शन है। अब डिस्ट्रक्शन का क्या मतलब है, ठीक है, एग्जॉस्टिव का मतलब है कि ये थोड़ा उसको कम करेगा, क्रिएटिव का मतलब है बढ़ा देगा। डिस्ट्रक्शन का क्या मतलब है, अपने तत्व से तीसरे तत्व को डिस्ट्रॉय कर देता है, अपने तत्व से तीसरे तत्व को डिस्ट्रॉय कर देता है। यानी अगर मेरा जल बढ़ गया शरीर में तो मेरी अग्नि कम हो जाएगी, मेरी अग्नि ज्यादा बढ़ गई तो आकाश कम हो जाएगा, आकाश तत्व मेरे शरीर में ज्यादा बढ़ गया तो मेरा वायु तत्व कम हो जाएगा, वायु तत्व यदि बढ़ गया तो मेरा भूतत्व कम हो जाएगा, भूतत्व यदि मेरा बढ़ गया तो मेरा जल तत्व कम हो जाएगा। ठीक है, इन सभी को बैलेंस रखेंगे तो डिस्ट्रक्शन कोई किसी को नहीं कर पाएगा। और आयुर्वेद पूरे तरीके से इसी पे काम करता है। वो देखते हैं कि आपके किस तत्व को परेशानी है, उन तत्वों से कौन सा दोष निर्माण हो रहा है, तो वो नीचे के तत्वों के ऊपर अपना काम करना शुरू करते हैं। मेडिसिन के बारे में कहा जाता है कि हम लोगों के पास तीन प्रकार की मुख्य दवाइयां हैं, एक एलोपैथी है, एक होम्योपैथी है और तीसरा आयुर्वेद। होम्योपैथी कहता है cure disease by some other disease. किसी भी मरीज को जो रोग हुआ है उसका इलाज तो करो, तो जब इसका इलाज होगा तो कोई और आपको रोग हो जाएगा। उदाहरण के तौर पे आप यदि हम लोग एक दवाई देख लेते हैं, ये एलोपैथिक दवाई है, किस लिए काम आती है, ये एक्नैक एमआर करके हैं। It's a combination use to give a relief in muscular pain, muscle pain के लिए होती है। अब ये जब भी आप एलोपैथी की दवाई देखेंगे ना, ये आपको बता देगा side effect of Acnac MR. कोई भी दवाई डालिए उसका आपको साइड इफेक्ट मिलेगा। यानी क्या हो रहा है, cure disease by some other disease. इस रोग को ठीक कीजिए किसी और रोग के माध्यम से, तो किसी और रोग की उत्पत्ति हो जाएगी।
ठीक है, इसीलिए कहते हैं कि एलोपैथिक कोई भी दवाई लंबे समय तक यदि आप उसको ग्रहण करते रहे तो आपको जीवन में कोई ना कोई दूसरी बीमारी हो जाती है। लंबे समय तक आप कभी भी नहीं कर सकते। जैसे एंटासाइड लेते हैं लोग एसिडिटी के लिए, लंबे समय तक, बहुत सालों तक अगर इसका ग्रहण शुरू रहा तो बाइल स्टोन हो जाते हैं। ब्लैडर होता है हमारे शरीर में, वहाँ पे पत्थर जमा होना शुरू हो जाते हैं। किडनी वाले नहीं, बाइल के पत्थर शुरू हो जाते हैं। तो कुछ ना कुछ परेशानी तो ये जीवन में आपको देगा ही देगा, लेकिन वो इतने लंबे समय में देता है साहब कि हम कहते हैं ठीक है भाई, अगर मुझे रिलीफ मिल रहा है तो मैं इसे ले लेता हूँ। दूसरा है होम्योपैथी। होम्योपैथी क्या कहता है कि cure disease by same disease. अब इनका क्या मानना है होम्योपैथी में कि हर डिसीज का अपना एक साइकिल है। उदाहरण के तौर पे यदि आपको सर्दी हो जाए या थ्रोट इन्फेक्शन हो जाए, तो थ्रोट इन्फेक्शन कैसे होता है? पहले आपका नाक बहना शुरू हो जाएगा, फिर आपका गला दुखना शुरू हो जाएगा, उसके बाद आपको थ्रोट इन्फेक्शन हो जाएगा, गले में जलन होगी, खा नहीं पाएँगे, उसके बाद में खांसी शुरू होगी और वो कफ धीरे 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 शरीर से बाहर निकल जाएगा। इसको लगभग सात दिन से लेके चौदह दिन तक का टाइम लगता है। तो ये क्या हुआ, थ्रोट इन्फेक्शन का चौदह दिन का साइकिल है। होम्योपैथी कहता है cure disease by same disease, वो उस साइकिल को फास्ट कर देता है। यानी सिर्फ ये नहीं करता, होम्योपैथी बहुत कुछ करता है, लेकिन ये भी एक उनकी फिलोसॉफी है कि cure disease by same disease. तो जो चौदह दिन लेने वाला है वो कहते हैं हम तुमको पाँच दिन में ठीक कर देंगे, तो वो पाँच दिन में ठीक होता है, आप बोलते हैं यार बहुत बढ़िया हो गया, लेकिन साइकिल तो आपने कंप्लीट करी है, आपने ऐसा नहीं किया है कि आपने साइकिल नहीं कंप्लीट करी। ये हो गया होम्योपैथी। अब आता है आयुर्वेद। आयुर्वेद आपकी नाड़ी परीक्षा करेगा और बोलेगा कि कौन सा दोष उत्पन्न हुआ है, दोष किससे उत्पन्न होता है ये हमने देख लिया। अगर अग्नि पित्त दोष निर्माण हुआ है तो उसमें अग्नि तत्व और जल तत्व काम कर रहे हैं, तो वो बोलेगा कि नीचे के जो दो एलिमेंट है, जो तत्व है, इन तत्वों में परेशानी है। अब उस उन दोनों में से कौन से तत्वों में परेशानी है वो स्किल है, वो सिम्टम से ढूंढ लेते हैं, वो खुद ही ढूंढते हैं। आपकी नाड़ी बता देती है कि जल के वजह से एसिडिटी हुई है या फायर के वजह से हुई है, यानी अग्नि के वजह से एसिडिटी है या जल के वजह से, क्योंकि जल यदि कम हो गया तो भी एसिडिटी होगी और अग्नि तत्व बढ़ गया तो भी एसिडिटी होगी। ठीक है, एसिडिटी होने के बाद भी इंडाइजेशन होता है, यानी खाना पचता नहीं है। तो जल बहुत बढ़ गया और अग्नि कम हो गई तो खाना नहीं पचेगा। अग्नि बहुत ज्यादा हो गई और जल बहुत कम हो गया तो भी डाइजेशन का प्रॉब्लम आएगा। तो ये ढूंढना स्किल है आयुर्वेद में। इसलिए जो जितना पुराना वैद वैद होता है वो उतना नामचीन होता है, क्योंकि वो इतनी सारी नाड़ियां देख चुका होता है कि उसको पता चल जाता है कि भाई ये प्रॉब्लम हो किससे रही है, ये दोष किससे बन रहा है, और फिर वो दोष का उपाय देता है। अब उपाय में इनका फिलोसॉफी क्या है, इनकी धारणा क्या है, ये देखते हैं। आयुर्वेद में ये लोग कहते हैं कि जो कई सारे पेड़ है उनकी जो पेशियां होती है और मनुष्य शरीर की जो पेशियां होती हैं वो कुछ-कुछ पेड़ों की शरीर के साथ मिलती है। तो हम उसको लाएंगे, उसका रस निकालेंगे या उसको सुखाएंगे और उसको घोट कर आपको किसी इंग्रेडिएंट के साथ दे देंगे। अब ये कभी शहद लेंगे, कभी छाछ लेंगे, कभी दूध लेंगे, कभी शक्कर लेंगे, कभी कुछ लेंगे और वो आपको दे देंगे। बोलेंगे खाने के बाद ले लो, खाने के पहले ले लो। और उनको भी पता होता है कि इससे साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं, तो उसका साथ में समाधान भी दे देते हैं। इनका मानना है कि जो मांसपेशियां आपकी वीक हो गई है, जिसकी वजह से तत्व इंबैलेंस हुआ है, ये मांसपेशियां वहां जाकर नया जीवन दे देगी, वो तत्व बैलेंस हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गया? या कोई प्रश्न हो तो पूछ लीजिए।
हाँ।
निरुपमा, आपको समझ में आ गया या कोई प्रश्न है? हेलो।
लग रहा है कि म्यूट में।
हाँ नहीं, शायद उनके माइक में प्रॉब्लम होगा। बाकी बाकी समझ में आया आप लोगों को, संतोष जी और ऋषि?
हाँ हाँ जी।
बढ़िया, ठीक है। तो हमको यहाँ तक तो पता चल गया कि भाई तत्व जो होते हैं वो जैसे शरीर में है वैसे ही वास्तु में है, और यही खासियत है। घर में जिस व्यक्ति का जो तत्व वास्तु के उस तत्व से मिल गया, व्यक्ति उस एरिया में बहुत बढ़िया काम करता है। उदाहरण के तौर पे बताया जाता है, साउथ ईस्ट जो डायरेक्शन है, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में अग्नि तत्व माना जाता है, और जो आपके जेब में या गल्ले में रहने वाले पैसे हैं, ऊपर ऊपर जो रहने वाले आपके पैसे हैं, जो आप यानी आपके अलमारी में रखते होंगे रोजमर्रा के खर्चे के लिए या जेब में लेके घूमते होंगे, जिसका अग्नि तत्व अच्छा होगा और जिसके घर का साउथ ईस्ट भी अच्छा होगा, उसको पैसे की किल्लत नहीं जाएगी।
हाँ।
ठीक है। तो एक घर में चार भाई रहते हैं, उसमें से एक भाई के पास बहुत पैसे रहते हैं, तीन भाई के पास नहीं रहते।
हाँ।
ये ये तो देखा होगा ना आपने।
तो ऐसे ऐसे केस में उस व्यक्ति की कुंडली भी देखना पड़ता है कि ये घर में यदि अग्नि तत्व सही तरीके से या बहुत बली तरीके से काम कर रहा है तो ये फायदा किसको दे रहा होगा, और अगर दूसरे को फायदा नहीं दे रहा तो कहीं उसकी कुंडली में तो अग्नि तत्व बिखरा नहीं पड़ा है वो है, यानी उसका अग्नि तत्व इसके साथ मेल तो नहीं खा रहा है।
जी।
हो सकता है कि उस व्यक्ति की कुंडली में जल तत्व बढ़ गया होगा तो वो अग्नि को खराब कर रहा होगा, तो घर की अग्नि उसको हेल्प नहीं कर पा रही। जैसे मेरे अपनी बेटी की कुंडली में जो साउथ ईस्ट में किचन है वो उसको सूट नहीं करता है, ज्यादा अग्नि उसको सूट नहीं करता है,
हाँ।
ठीक है। तो फिर मैंने उसके कमरे में उस अग्नि को बैलेंस करके रखा हुआ है, वो जिस कमरे में बैठती है पढ़ाई को और जहां सोती है, या फिर आप शरीर के ऊपर उसको बैलेंस कर लीजिए, ठीक है। तो ये लोग जो लाल कलर का, पीले कलर का, काले कलर का धागा हाथ में बांध लेते हैं, पैरों में बांध लेते हैं, इससे ये एक्चुअली तत्वों के साथ खेलते हैं शरीर के।
हाँ हाँ।
तो बहुत संभल के खेलना चाहिए, बिना कारण से कुछ नहीं पहनना चाहिए, ठीक है। जैसे आपने आप माथे पर अगर टीका भी लगा लिया तो आपने मंगल लगा लिया,
<laughs> अब
ठीक है, आपने अग्नि अग्नि तत्व को तेज कर दिया आपके।
हाँ मिथुन लग्न हो तो लग <laughs> सर में माइग्रेन चोट दे देगा।
हाँ बिल्कुल माइग्रेन दे देगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये तो हम लोग एस्ट्रो वास्तु में पढ़ने वाले हैं ये सारी चीजें, लेकिन कुंडली भी कितनी महत्वपूर्ण है ये मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कुंडली अपने आप में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। वास्तु हम लोग सिर्फ, हम लोग सिर्फ वास्तु के माध्यम से, देखिए वास्तु जो है वो अपने आप में सारे तत्व है और वो तत्व आप तो बैलेंस कर दोगे, उसके, उसके कई सारे नियम भी है और कई सारे सॉल्यूशंस भी है, ये तो हमने बना लिया, लेकिन उस व्यक्ति की कुंडली तो चेक कीजिए ना जिसको परेशानी हो रही है, क्योंकि ये बैलेंस होने के बाद जब तक उसकी कुंडली में वो बैलेंस नहीं होगा तब तक उसको फायदा नहीं मिलेगा।
सही है।
और इसलिए मैक्सिमम आप, आप लोग मैक्सिमम जगह पे देखिए, लोग जब वास्तु किसी के घर का करके आते हैं ना, तो वो मुख्य तौर पे घर का जो कर्ता पुरुष होता है, जो पैसा कमाता होता है, उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से कर, करके आते हैं, घर के सभी व्यक्तियों के लिए नहीं करके आते हैं। आप मुझे किसी भी वास्तु, जहां पे भी वास्तु होता है वहां पे जाके सचमुच छह महीने के बाद पूछिएगा कि सचमुच कितना लाभ हुआ आपको। घर बैलेंस हो गया है पर क्या कुंडली बैलेंस हो गई? क्या आपने कुंडली के सारे जो पांच तत्व है वो पांच तत्व बैलेंस किए? क्या आपने उनको अलाइन कर दिया? अगर आपने उनको उनके साथ अलाइन कर दिया तो आपको निश्चित तौर पे उसका रिजल्ट मिल जाएगा, अन्यथा नहीं मिलेगा।
सर लकली मैंने अभी तीन केसेस किए थे। मैंने ज़्यादा केसेस नहीं किए बट तीन केसेस फ्री ऑफ कॉस्ट किए थे।
हम्म। हम्म।
एंड uh, मतलब मैंने कुंडली के हिसाब से कुछ भी नहीं किया प्योर प्ले वास्तु किया जो हमने सीखा था पहले।
हम्म। हम्म।
uh, बहुत ज़्यादा फायदा हुआ उन लोग को।
हम्म।
बेसिक बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं।
इसका मतलब यह है कि उनकी कुंडली जो थी वो पहले से बैलेंस थी उसके लिए।
हाँ। <clears throat> मतलब वो मैं मैं जस्ट अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ।
हम्म हम्म।
कुंडली की तरफ मैं नहीं गया बट वास्तु से भी उन्हें काफी फायदा हुआ।
वो उसी केस में होता है जिस केस में कुंडली ऑलरेडी बहुत अच्छी होती है, यानी वो पर्टिकुलर तत्व उस कुंडली में बहुत बढ़िया होता है।
प्रॉब्लम केवल वास्तु से रहता है तो मिल जाएगा रिलीफ।
हाँ बिल्कुल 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 मिल जाएगा। ये भी ये भी हो सकता है कि अगर सिर्फ वास्तु से ही प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे वास्तु के कई सारे प्रॉब्लम्स है, कट है, एक्सटेंशन है, टॉयलेट्स है, ड्रेनेज सिस्टम है, आ, कोई नाला जा रहा हो घर से, तो उससे तो डेफिनेटली अपना फायदा तो होगा, लेकिन जब आप कुंडली का भी बैलेंस करा देंगे उसके साथ, तो फिर वो भागेगा, बिल्कुल भागेगा। क्योंकि देखिए मुझे बताइए, उसके उसके जो अनुभव है वो किसको आ रहे हैं वास्तु के? वो तो व्यक्ति को आएँगे ना जो वास्तु में रह रहा है।
हम्म।
बस उसका अनुभव महत्वपूर्ण है, क्योंकि वास्तु तो आपको कोई अनुभव देने नहीं वाला कि भाई वास्तु में चेंजेस हो गए हैं तो वास्तु तो कुछ नहीं बताएगा, लेकिन वो व्यक्ति बताएगा कि साहब मुझे नींद अच्छी आ रही है, अभी पैसे का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, मुझे पीठ पीठ दर्द थी वो ठीक हो गई, मेरा पेट था खराब पेट ठीक होना शुरू हो गया, आजकल परेशानी नहीं होती है, लड़ाई झगड़े बंद हो गए हैं।
करेक्ट।
जो उनके रोजमर्रा की जिंदगी की प्रॉब्लम्स आ रहे थे वो ठीक होना शुरू हो जाएगी। पर उनकी कुंडली, मेरा मानना यह है कि कुंडली भी उसको सपोर्ट करना चाहिए, वो उसको अलाइन हो जानी चाहिए। तो वास्तु जब भी करेंगे हम लोग, आप दोनों टाइप से करेंगे, आप वास्तु के माध्यम से भी करेंगे और कुंडली के माध्यम से भी करेंगे।
कुंडली।
करेक्ट। और नाड़ी तो मैं नाड़ी की वास्तु आपको इस कोर्स में इंट्रोडक्शन तो दे ही रहा हूँ, वो भी आपके लिए हेल्पफुल हो जाएगा क्योंकि आप लोगों ने नाड़ी का कोर्स ऑलरेडी किया हुआ है। ठीक है। तो यहाँ पर एक छोटा रिप्रेजेंटेशन डिपिक्शन देने की कोशिश करी है कि शरीर के किस हिस्से में आपको परेशानी दिखेगी जब कोई तत्व आपका परेशानी में आ जाएगा। अग्नि तत्व है, ठीक है, ये क्या हो गया, कुछ प्रॉब्लम हो गया इसको, एक मिनट रुकिए। तो फायर को यदि प्रॉब्लम होता है तो शरीर में कहाँ दिखेगा? Heart, small intestine, triple burner, stomach अगर अर्थ में होता है, भूतत्व में, तो कहाँ पे दिखेगा?
कर दो, ठीक है, तो भूतत्व में दिखेगा। अगर आकाश तत्व में होता है तो लंग्स में दिखेगा, लार्ज इंटेस्टाइन। जल तत्व में होता है तो किडनी ब्लैडर, वुड में होता है तो गाल ब्लैडर यानी वायु में होता, वायु तत्व में होता है या लीवर। ठीक है, जो मैं आप लोगों को बता रहा था कि कौन सा तत्व किसको बढ़ाता है और किसको कम करता है, यही यहाँ पर दिखाने की कोशिश करिए, लेकिन उनके कलर्स के साथ करिए कि इनके सपोर्टिव कलर्स क्या होंगे और एंटी कलर क्या होंगे। ये हम लोग जब ठीक करने की कोशिश करेंगे वास्तु को देख के, जब अगले चैप्टर में जाएँगे तो वहां पे आपको समझ में आएगा। अब यहाँ देखिए आप, सारे तत्वों के गुणधर्म दिए गए हैं, कौन किससे बन रहा है, क्या बनाता है, किसको डिस्ट्रॉय करता है, उसका अपने आप में कलर क्या है। जैसे जल तत्व है तो उसका नीला कलर है, आप यहाँ भी देख सकते हो, ऊपर भी आपको मिल जाएगा। वायु तत्व है तो ग्रीन है, ठीक है। फायर है तो रेड कलर है यानी लाल कलर है, अर्थ है तो येलो है, और स्पेस है तो सफेद है। ये हमारे लिए बड़े इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कलर्स जो है, ये कलर्स अपने आप में, ये जो कलर्स है, ये कलर्स अपने आप में बैलेंस करने के काम आते हैं। बैलेंस करने के काम, बैलेंस करने का काम बहुत सारी चीजें आती है, लेकिन कलर्स जो है ये प्राइमरी है, ये अपने आप में बहुत बढ़िया काम कर जाते हैं। साथ में आर्टिकल्स भी होते हैं और कुछ करेक्शंस भी होते हैं जो हम लोग आगे पढ़ेंगे। फिर इनका शेप क्या होता है, वेवी, वेवी बोले तो पानी की लहरें जो होती है वो, रेक्टेंगल, त्रिकोण अग्नि तत्व के लिए, चौकोन भूतत्व के लिए, और सर्कल ये आकाश तत्व के लिए।
एनर्जी इनको कहाँ कहाँ से मिलती है? जब बारिश होती है तो वाटर एनर्जी आती है, विंड से एयर को आती है, सोलर से फायर को आती है, ग्रेविटी जो है अर्थ है और साउंड जो है वो स्पेस है। क्योंकि ब्रह्मांड ये पूरा ध्वनि से बना हुआ है। ओम जो शुरुआत हुई है वो ब्रह्मांड की शुरुआत ही ओम से हुई है, ऐसा सभी का मानना है। हमारे जितने भी फिलोसॉफीज है वो यही मानती है। इनकी डिग्रीज क्या होती है ये भी सर्कल जब मैं दिखाऊंगा तो उसमें आ जाएंगी। डायरेक्शन कौन सी होती है? जल तत्व नॉर्थ में होता है, उत्तर में। वायु तत्व पूरब में होता है, अग्नि तत्व साउथ में होता है, लेकिन एग्जैक्ट साउथ नहीं होता, उसमें कुछ वेरिएशन होता है। वो मैं आप लोगों को डिटेल डायरेक्शन बताऊंगा, क्योंकि हम लोग सबसे पहले विश्वकर्मा वास्तु जो सोलह डायरेक्शन का है वो पढ़ रहे हैं। भूतत्व जो है वो पश्चिम में होता है और आकाश तत्व सेंटर में होता है। अब इनके ये सब डिविजन्स भी है। तो आज के लिए यहीं रुकते हैं और हम लोग कल सब डिविजन्स के ऊपर काम करना शुरू करेंगे। ठीक है, आपको अगर यहाँ तक कोई प्रश्न है तो पूछिए मुझसे।
No sir.
यहाँ तक तो सब ठीक है।
यहाँ तक तो ठीक है, बहुत बढ़िया। ठीक है, और फिर बाद में हम देखेंगे कि इसका पूरा सीक्वेंस क्या रहेगा, कि किन सीक्वेंस में, किस सीक्वेंस में वास्तु को सबसे पहले ये देखा जाता है कि कहाँ पर इम्बैलेंस है और उसको किस तरीके से ठीक किया जाए। ये पूरा सीक्वेंस हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज के लिए आज के लिए यहीं पे रुकते हैं।
ठीक है सर।
आप लोग अपनी ईमेल आईडीज मुझे डाल दीजिए ग्रुप में, ताकि जब मैं फोल्डर बनाऊं तो वो फोल्डर में मैं शेयर कर देता हूँ।
जी।
सर।